नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अयोध्या में जन्मभूमि पर विराजमान हुए रामलला आई पहली तस्वीर। श्री राम जन्मभूमि में रामलला की प्रतिष्ठा के लिए 500 साल की प्रतीक्षा का अंत गुरुवार को उस समय हो गया जब उन्हें नए मंदिर के गर्भगृह में कूर्म शिला पर प्रतिष्ठित कर दिया गया। श्याम शिला से निर्मित रामलला का विग्रह उसी शिला से बने कमल दल पर विराजित किया गया। पाँच वर्ष के बालक स्वरूप रामलला की लंबाई इक्यावन इंच है, जबकि आधार समेत उनकी ऊंचाई सात फीट दस इंच है। फिलहाल रामलला की प्रतिमा के मुख और हाथों को पीले कपड़े से ढका गया है। कहा जा रहा है कि प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन 22 जनवरी को ही इसे खोला जाएगा। पौष शुक्ल अष्टमी पर वैदिक मंत्रोच्चारण के मध्य रामलला के अचल विग्रह की प्रतिष्ठा अपराह्न एक बजकर इकतालीस मिनट के बाद की गई। बताया गया कि एक बजकर इकतालीस मिनट तक भद्रा थी। शास्त्र भद्रा काल में मांगलिक कार्यों का निषेध करता है। इसके साथ ही गर्भगृह में अन्य अनुष्ठान भी शुरू हो गए। बता दें, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के ट्रस्टी एवं पेजावर मठ उडुपी कर्नाटक के पीठाधीश्वर स्वामी विश्व प्रसन्न तीर्थ ने बताया है कि रामलला के आसन को स्वर्ण मंडित नहीं किया गया है। उन्होंने कहा है कि भविष्य में इसकी तैयारी है, लेकिन अभी प्राण प्रतिष्ठा का अनुष्ठान मुख्य लक्ष्य है। Jharkhand में केजी से पांचवीं तक की कक्षाएँ सुबह 10 बजे से चलेंगी। Jharkhand में शीतलहरी के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए राज्य सरकार ने स्कूलों के टाइम टेबल में बदलाव कर दिया है। केजी से पांचवीं तक की क्लास अब सुबह 10 बजे से दोपहर दो बजे तक चलेंगी। वहीं छठी से बारहवीं तक की क्लास सुबह नौ बजे से तीन बजे तक चलेगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के अपर सचिव कुमुद सहाय ने इसके लिए आदेश जारी कर दिया है। आदेश में उन्होंने स्पष्ट किया है कि राज्य में चल रहे सभी कोटे के सरकारी, गैर सरकारी सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त और निजी विद्यालयों में 19 जनवरी से 25 जनवरी तक यह व्यवस्था लागू रहेगी। इस दौरान स्कूलों में मध्याह्न भोजन चालू रहेगा। शिक्षा विभाग ने सभी कोटि के स्कूलों में तत्काल प्रभाव से इसे लागू करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में ट्रेन से बड़ा हादसा, चार लोगों की मौत। जमशेदपुर से सटे गम्हरिया स्टेशन चक्रधरपुर रेल मंडल के वेस्ट यार्ड के पास डाउन लाइन पर गुरुवार शाम सात बजे के करीब नई दिल्ली से पुरी जा रही उत्कल एक्सप्रेस से कटकर चार लोगों की मौत हो गई। हादसे में मृतकों की पहचान की जा रही है। हादसे के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई है। लाश के छत विछत हो जाने के कारण पहचान में परेशानी हो रही है। Jharkhand में हुए इस हादसे के बाद घटनास्थल से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का एक एडमिट कार्ड और मोबाइल बरामद हुआ है। इससे आशंका जताई जा रही है कि एक मृतक मैट्रिक का परीक्षार्थी रहा होगा। घटना की जानकारी पाकर जीआरपी और आरपीएफ के अधिकारी पहुँच गए हैं। हादसे का रेल परिचालन में किसी तरह का असर नहीं हुआ है।
जे टेट कब ली जाएगी, हाई कोर्ट ने पूछा। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा जे टेट के आयोजन पर हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सरकार को चार सप्ताह में शपथ पत्र दाखिल कर स्पष्ट तरीके से बताने को कहा है कि परीक्षा का आयोजन कब किया जाएगा। इस संबंध में प्रिया कुमारी यादव एवं अन्य ने याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि एनसीईटी की गाइडलाइन के अनुसार हर वर्ष जे टेट परीक्षा का आयोजन होना है। राज्य सरकार की शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली 2019 के तहत भी कहा गया है कि प्रत्येक वर्ष जे टेट परीक्षा का आयोजन होना है। शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2022 के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच और छठी से आठवीं कक्षा के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी को जे टेट पास होना जरूरी है, लेकिन राज्य में वर्ष 2016 से जे टेट की परीक्षा नहीं ली गई। प्रार्थी का कहना है कि अगर यह परीक्षा नहीं ली जाती है तो वह नौकरी पाने से वंचित रह जाएंगे। रांची में राष्ट्रीय जनजाति सम्मेलन ऐतिहासिक होगा। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा ने 11 फरवरी को रांची में होने वाले राष्ट्रीय जनजाति सम्मेलन की तैयारी को लेकर बैठक की। बैठक में प्रदेश पदाधिकारी, प्रदेश कार्य समिति सदस्य, जिला अध्यक्ष शामिल हुए। बैठक को संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि 11 फरवरी को रांची में जनजाति मोर्चा द्वारा आयोजित होने वाले जनजाति सम्मेलन में एक लाख से अधिक आदिवासी शामिल होंगे। यह सम्मेलन ऐतिहासिक होगा। इसके लिए मोर्चा के प्रत्येक कार्यकर्ता गांव-गांव एवं बूथ में जाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं भाजपा द्वारा आदिवासी समाज के लिए किए गए कार्यों को बताते हुए सम्मेलन में आने का निमंत्रण दे। मरांडी ने कहा है कि यह सम्मेलन राज्य एवं राष्ट्रीय पटल पर मील का पत्थर साबित होगा। आदिवासी समाज की बेटी को राष्ट्रपति बनाना, Jharkhand राज्य अलग करना, आदिवासी मंत्रालय बनाना, धरती आबा बिरसा मुंडा की जन्म जयंती पर जनजाति गौरव दिवस की घोषणा, मोदी कैबिनेट में आठ जनजाति मंत्री, पीएम जनमन योजना सहित कई ऐसी कार्य हैं जो आदिवासी समाज को पीएम नरेंद्र मोदी एवं भाजपा ने जोड़ती है। राजीव अरुण एक्का को मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव का प्रभार। Jharkhand सरकार में पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव राजीव अरुण एक्का को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अपर मुख्य सचिव का अतिरिक्त प्रभार दिया गया। वह अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के भी अपर मुख्य सचिव के अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। इसके अलावा उन्हें पंचायती राज विभाग के भी अपर मुख्य सचिव का अतिरिक्त प्रभार दिया गया। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव राजीव अरुण एक्का का ट्रांसफर करते हुए उन्हें राजस्व परिषद का सदस्य बना दिया गया है। इनके पास अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग और राजस्व परिषद के सदस्य का अतिरिक्त प्रभार पहले से ही था। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने गुरुवार को इसकी सूचना जारी की। इसमें कहा गया है कि राजीव अरुण एक्का अगले आदेश तक अपने कार्यों के साथ साथ मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव के भी अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे।
शूट आउट में जर्मनी से हारा भारत। भारतीय महिला हॉकी टीम गुरुवार को एफआईएच ओलंपिक क्वालिफायर के दूसरे सेमीफाइनल में निर्धारित समय में दो दो की बराबरी के बाद हुए शूट आउट में जर्मनी से तीन चार से हार गई। इस जीत से जर्मनी ने पेरिस ओलंपिक के लिए अपना टिकट पक्का कर लिया है। बता दें, भारत और जर्मनी के बीच गुरुवार को रोमांच मुकाबला खेला गया, जिसमें निर्धारित 60 मिनट में खेल एक एक की बराबरी पर खत्म हुआ। इसके बाद अतिरिक्त समय में भी स्कोर दो दो से ड्रा रहा। इसके बाद पेनल्टी शूट आउट कराया गया, जिसमें भी दोनों टीमों ने तीन तीन गोल दागे। उसके बाद एक और शूट आउट कराया गया, जिसमें जर्मनी की टीम ने एक ज़ीरो से मुकाबला अपने नाम कर लिया है। पलामू में व्यवसायी की गोली मारकर हत्या, आज बंद का आह्वान। पलामू ज़िले के छतरपुर में अज्ञात अपराधियों ने एक व्यवसायी को गोली मार दी है। घटना छतरपुर के जपला रोड में होंडा साइन शोरूम के सामने हुई। शोरूम के सामने खड़ी कार में बैठे हरिहरगंज के किराना व्यवसायी शंकर प्रसाद गुप्ता के 28 वर्षीय पुत्र शुभम कुमार को बाइक से आए तीन अज्ञात अपराधियों ने गोली मार दी। शुभम को गोली मारने के बाद अपराधी जपला की ओर भाग गए। शुभम के सीने और पेट में पाँच गोलियाँ लगी है। गंभीर रूप से घायल अवस्था में उसे स्थानीय लोगों ने अनुमंडलीय अस्पताल पहुँचाया, जहाँ उसका प्राथमिक उपचार किया गया। खराब मौसम की वजह से 20 विमान रद्द। Jharkhand में खराब मौसम और घने कोहरे की वजह से देश के अलग अलग हिस्सों से आने वाले रांची से अन्य राज्यों को जाने वाले विमानों को रद्द कर दिया गया है। कम से कम 20 विमान रद्द हो गए। इसमें 12 विमान रांची आने वाले थे, जबकि रांची से जाने वाली आठ फ्लाइट को रद्द करना पड़ा। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के सूत्रों ने गुरुवार को बताया है कि विमान पतन पर विजिबिलिटी 500 मीटर से भी कम रह गई थी, इसीलिए 20 विमानों को रद्द करना पड़ा है। हजारीबाग में चल रहा सड़क सुरक्षा अभियान। हजारीबाग ज़िले में एक महीने तक सड़क सुरक्षा अभियान चलाया जाएगा। यह पंद्रह फरवरी तक चलेगा। किसी प्रकार के वाहन चलाते समय ईयरफोन का इस्तेमाल मोबाइल से बातचीत करते पकड़े जाने पर जुर्माना लिया जाएगा। वहीं सुरक्षा मानकों को पूरा करने के लिए छोटी बड़ी गाड़ियों में रिफ्लेक्टिव टेप लगाए जा रहे हैं। डीटीओ, एमवीआई व सड़क सुरक्षा समिति के कर्मी शहर के विभिन्न चौक चौराहे पर चेकिंग अभियान चलाएँगे। इस दौरान ट्रैफ़िक नियम का पालन नहीं करने पर भारी जुर्माना वसूला जाएगा, साथ ही चालान भी काटे जाएँगे। ठंड में बाबा धाम में श्रद्धालुओं की संख्या में भारी कमी। कड़ाके की ठंड में बाबा मंदिर में श्रद्धालुओं की संख्या में कमी देखी जा रही है। सुबह में मंदिर प्रांगण पूरी तरह से खाली रहा। नौ बजे के बाद कुछ भक्त मंदिर परिसर पहुँचे। भक्तों की कमी एवं ठंड के कारण मंदिर का पट भी शाम चार बजे तक ही बंद हो गया। मंदिरों में सिर्फ़ बाबा की पूजा के बाद अपने क्षेत्र के श्रद्धालुओं के आने के इंतज़ार में आग ताप कर बैठे दिख रहे थे। माँ काली के मंदिर में खप्पर के चारों ओर लोगों का जमावड़ा लगा था। खप्पर में जल रहे आग से लोगों को काफ़ी राहत मिल रही थी। इस खप्पर में लोग हर दिन लकड़ी दान कर रहे हैं।
आयुष्मान कार्ड देश के टॉप 10 राज्यों में Jharkhand शामिल। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ने 30 करोड़ आयुष्मान कार्ड बनाने की बड़ी सफलता हासिल की है, जिसमें 1.2 करोड़ आयुष्मान कार्ड बनाकर Jharkhand देश के टॉप 10 राज्यों में शामिल हो चुका है। 4.85 करोड़ आयुष्मान कार्ड के साथ उत्तर प्रदेश सबसे अधिक संख्या में आयुष्मान कार्ड बनाने वाले राज्यों की सूची में शीर्ष पर है। स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार 11 राज्यों में एक करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड धारक हैं। सबसे अधिक संख्या में आयुष्मान कार्ड वाले शीर्ष 10 राज्यों में यूपी, एमपी, महाराष्ट्र, गुजरात, छत्तीसगढ़, असम, राजस्थान, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और Jharkhand शामिल है। Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्रों को मिलेंगे एलपीजी सिलेंडर। Jharkhand के अड़तीस हज़ार चार सौ बत्तीस आंगनबाड़ी केंद्रों को एलपीजी सिलेंडर दिया जाएगा। इससे पूरक पोषाहार का निर्माण होगा। हर तीन महीने पर आंगनबाड़ी केंद्रों को एक सिलेंडर मिलेगा। इसी आधार पर आंगनबाड़ी केंद्रों को सालाना चार सिलेंडर दिए जाएँगे। पूरक पोषाहार पकाकर वितरण करने के लिए बर्तनों की आपूर्ति की जाएगी। इससे स्कूली बच्चों के बीच पूरक पोषाहार का वितरण किया जाएगा। वहीं अड़सठ सौ पचास आंगनबाड़ी केंद्रों को समक्ष आंगनबाड़ी केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। इसमें smart TV, RO water purifier, education wallpaper, roof water harvesting की व्यवस्था भी की जाएगी। गढ़वा बीडीओ पर वार्ड सदस्यों के साथ दुर्व्यवहार करने का आरोप। गढ़वा बीडीओ के खिलाफ गढ़वा प्रखंड के वार्ड सदस्यों ने उपायुक्त, उप विकास आयुक्त एवं पंचायती राज पदाधिकारी को आवेदन दिया है। आवेदन में कहा गया है कि वे सभी पंचायती राज व्यवस्था के तहत अपने हक व अधिकार की मांग कर रहे हैं, लेकिन उनकी मांगों पर किसी भी स्तर से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। इस वजह से अपनी मांगों को लेकर वे लोग इस्तीफा देने वाले हैं। इस आशय की खबर समाचार पत्रों में प्रकाशित होने के बाद गढ़वा बीडीओ ने वार्ड सदस्यों के साथ दुर्व्यवहार किया है। आवेदन में कहा गया है कि मनरेगा सहित विभिन्न योजनाओं में कमीशन लिया जा रहा है, इसका भी वे लोग विरोध कर रहे हैं। इस वजह से गढ़वा बीडीओ नाराज हो गए और उन्होंने वार्ड सदस्य संगठन के गढ़वा प्रखंड अध्यक्ष रहीस खान के साथ सैयद रजा खान उर्फ डब्लू एवं रंजना देवी के साथ दुर्व्यवहार किया तथा धमकी के अंदाज में बात की। कहा गया है कि गढ़वा बीडीओ ने वार्ड सदस्यों को कई प्रकार की धमकी दी है। सीएम हेमंत के समर्थन में राजभवन के सामने हुंकार भरेंगे आदिवासी संगठन। Jharkhand विभिन्न आदिवासी संगठनों ने ईडी द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के समन किए जाने के विरोध में प्रदर्शन करने का निर्णय लिया है। ये संगठन शुक्रवार को राजभवन के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। इसमें रांची सहित छह जिलों के आदिवासी पारंपरिक हथियारों के साथ सम्मिलित होंगे। आदिवासी संगठनों ने ईडी द्वारा हेमंत पर किसी तरह की कार्रवाई किए जाने पर उग्र आंदोलन की भी चेतावनी दी है। केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की ने रांची के धुमकुड़िया भवन में मीडिया से रूबरू होते हुए आरोप लगाया है कि ईडी केंद्र के इशारे पर एक आदिवासी मुख्यमंत्री को परेशान कर रही है। उसकी यह कार्रवाई सिर्फ गैर भाजपा शासित राज्यों में हो रही है।
दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता 20 जनवरी को। Jharkhand राज्य सहकारी दुग्ध उत्पादक महासंघ लिमिटेड की ब्रांड मेधा डेयरी के प्रबंध निदेशक सुधीर कुमार सिंह ने ग्राहकों के लिए मेधा दही खाओ इनाम पाओ की घोषणा की है। इस योजना के अंतर्गत प्रतिभागियों को निर्धारित समय तीन मिनट के अंदर दही खाने का मौका दिया जाएगा। जो प्रतिभागी निर्धारित समय में सबसे अधिक दही खाएँगे, उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा। यह प्रतियोगिता 20 जनवरी को मेधा डेयरी होटवार में सुबह 11 बजे से आयोजित की जाएगी। रजिस्टर्ड प्रतिभागियों को प्रतियोगिता के दिन 20 जनवरी की सुबह 10 बजे मेधा डेयरी होटवार में वैध फोटो प्रमाण पत्र के साथ उपस्थित रहना अनिवार्य है। इसके पूर्व प्रतिभागियों को मेधा डेयरी से संपर्क कर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 15 जनवरी से शुरू की गई है, जो 19 जनवरी तक चलेगी।